हाँ दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बता हूंगा कि यह जो स्क्रीन पे एरोड है उसको कैसे आप फिक्स कर सकते हैं तो बैसिकली दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हुआ है मैं आपको वह बता रहता हूं ठीक है यहाँ आप देख सकते में जब इंटरनेट एक्सेस इनेवल करने के कोशिश कर रहा था मेरे डिवाइस में ठीक है जो कि इस दिवाइस का ब्लुटूट में यूज कर रहा थ तो इस दिवाइस का जो ब्लुटूट है मैं इसको यूज कर रहा था और उसके साथ में दोस्तों जब मैंने सेटिंग पर जाके देखा तो मुझे इंटरनेट एक्सेस का ओप्षिन मिला तो जैसी मैंने इंटरनेट एक्सेस के ओप्षिन पर क्लिक किया तो मुझे यहाँ आपको क्या करना चाहिए कैसे प्रॉब्लेम सॉल्फ होगा आज के इस वीडियो पर मैं आपको सॉलूइशन बता देने वालों सिंपल साइस सॉलूइशन होगा यहाँ ठीक है कुछ बैसिक सॉलूइशन में आपको बता दूँगा उसके बाद सेटिंग आपको कैसे करना है से अनलाइन पेसा कामाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं या तो फिर आपको स्क्रीन पर वाटसेप कंटेक मिल जाएग जेनरल मेनेजमेंट ठीक है एंदेंट आपको रिसेट पर क्लिक करना है और रिसेट नेट्रोक सेटिंग पर जाके आपको रिसेट सेटिंग पर क्लिक कर देना है और उसके बाद अपना मोबाइल पेटरन पासवोर्ड जो भी है उसको सेट कर देना है भर देना है और सेटि तो यहाँ पर आपको उस device को select करना है जिस device का आपको Bluetooth टेटरिंग यूज़ करना है तो यहाँ पर setting पर click करें और इस button को enable करने की कोशिश करें लेकिन दोस्तों आपको अभी भी problem आएगा ठीक है आपको अभी भी problem आएगा क्योंकि दोस्तों यहाँ पर internet access उस device में enabled नहीं है ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते है कुटनोट connect तो यहाँ पर जो आपको Redmi का जो phone दिखाई देरा है जो phone model आपको दिखाई देरा है screen पर तो उस mobile पे Bluetooth ठेटरिंग इनेवल होना चाहिए ठीक है तो जो भी mobile से आपको Bluetooth ठेटरिंग यूज़ करना है उसके device में जाए ठीक है इसको इनेवल करने के बाद ही दोस्तों आप अपने mobile पे जाए कानेक्शन पे क्लिक कीजिए उस device पर इंटरनेट connectivity होना चाहिए ठीक है एंडेंट Bluetooth के आप्शन पर जाके गेर आइकन पे क्लिक करना है और यहां पे आपको internet access enable करने का option मिल जाएगा और आभी काम कर जाएगा problem fix हो जाएगा तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप इस problem को fix कर सकते हैं यह जो problem में दोस्तों आपकी device में से नहीं आते हैं ठीक है जहां कहीं से भी आप Bluetooth को connect कर रहे है और जिस mobile से आपको internet access चाहिए उस mobile के Bluetooth setting पर जाए Bluetooth tethering को enable करें and then आपके mobile पर जाके select कीजिए internet access को ठीक है Bluetooth के option पर जाके internet access को select कीजिए और उसके बाद connect भी हो जाएगा problem भी fix हो जागा यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको basic सा solution बता है अगर problem आते है तो आप reset कर दीजे Bluetooth settings को तो इस तरह के से दोस्तों आप अपने problem को fix कर सकते हैं उमिद करते हैं आपको वीडियो पसंदे होगा thanks for watching